Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, आज शाम की क्लास में आप सभी लोगों का स्वागत है, जो कि आपकी पाँच बजे की क्लास है। और मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि आज से आपकी डेली तीन क्लास है, यानी कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा वो सब हम लोग कवर करेंगे यूपी टेट 120 प्लस अंक की तैयारी में। तो दोस्तों, ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण शाम की क्लास है और ये आपकी Evs Revision के अंतर्गत कुछ आपके लिए पॉइंट्स भी लेकर आते हैं, कुछ क्वेश्चंस। तो आज ये पूरा प्रैक्टिस सेट है, प्रैक्टिस सेट नंबर सेवनटीन, सत्रहवां प्रैक्टिस सेट है। अच्छे से देखिए, पुराने प्रैक्टिस सेट भी कवर करते रहिए और एक एक क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा। पूरे तीस क्वेश्चन मिलेंगे। इसके बाद आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जो आपके दिवस पूछे जाते हैं वो मिलेंगे। इसके बाद कुछ अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट्स भी आपको दिए जाएंगे, इसलिए क्लास को एंड तक देखना और उसके बाद कुछ लिंक नीचे दिए गए उन पर जाकर उन क्लासेस को भी जरूर देखते रहना। तो चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है? कोयला, पेट्रोल, एलपीजी या फिर सौर ऊर्जा। तो इनमें से ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत कौन सा है? यानी कि ऐसा स्रोत जो कभी समाप्त नहीं होते उन्हें ऊर्जा के नवीकरणीय स्रोत कहते हैं, और अनवीकरणीय स्रोत वे कहलाते हैं जो एक लिमिटेड मात्रा के बाद समाप्त हो जाएंगे। तो अनवीकरणीय होते हैं आपके कोयला, पेट्रोलियम, एलपीजी, ये सभी अनवीकरणीय स्रोत हैं। और बात यहाँ किसकी की गई? नवीकरणीय स्रोत की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, सौर ऊर्जा। इसके बाद आपके जल, ये सभी आपके अनवीकरणीय स्रोत के अंतर्गत आते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार का प्रारंभ कब किया गया था? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, उन्नीस सौ एक में या फिर उन्नीस सौ पाँच, चौंतीस या फिर उन्नीस सौ में नोबेल पुरस्कार का प्रारंभ कब किया गया था? तो इसका आपका देखिए जल्दी से ए नंबर ऑप्शन उन्नीस सौ एक में नोबेल पुरस्कार का प्रारंभ किया गया था। उन्नीस सौ एक में अल्फ्रेड नोबेल के नाम से, जिन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था, उनके नाम पर इसका आविष्कार किया गया था उन्नीस सौ एक में, याद कर लीजिएगा। उन्हीं की संस्था ये पुरस्कार प्रदान करती है। अगला थर्ड नंबर क्वेश्चन है, उन्नीस सौ बीस में विजयनगर साम्राज्य में आने वाले इटली के यात्री का नाम बताइए। Edonardo Barbosa, Niccolo de Conti, Abdul Razzaq या फिर डोमिंगो पेस। इस प्रकार के क्वेश्चन नहीं आते हैं, लेकिन एक दो क्वेश्चन बीच में आ जाते हैं तो उनको हम लोग कवर कर लेंगे। बी नंबर ऑप्शन है निकोलो डी कोंटी, ये इटली का यात्री था जो कि विजयनगर के साम्राज्य में उन चौदह सौ बीस में आया था। थर्ड नंबर क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन पर। विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपको पहले भी बता चुके हैं, बाईस मार्च को या फिर इसके बाद बाईस अप्रैल को, बाईस मई को या बाईस जून को। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? फोर्थ नंबर क्वेश्चन, और इसका आप लोग देखिए सी नंबर ऑप्शन बाईस मई को मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर याद कर लीजिएगा। इसके अलावा लगभग आपको पंद्रह बहुत ही महत्वपूर्ण दिवस अभी क्लास के एंड में नीचे दिए गए, उनको भी आपको याद कराएंगे।
फाइव नंबर क्वेश्चन है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? ग्राहम बेल ने, एडिसन ने, मैकमिलन ने या इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों टेलीफोन का आविष्कार तो सबको मालूम होगा, ग्राहम बेल ने किया था। तो इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ग्राहम बेल ने इसका आविष्कार किया था। आगे बढ़ते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन पर। बेतार नेटवर्किंग स्थापित करने के लिए किस प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाता है? T C P I P, J two M E, MATLAB या फिर ब्लूटूथ। बेतार नेटवर्किंग की बात हो रही है, नेटवर्किंग की बात हो रही है, यानी कि बिना तार के जो आपस में संबंध स्थापित करने के लिए जिस प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? सिक्स नंबर क्वेश्चन जल्दी से बताइए। तो दोस्तों आपका ब्लूटूथ जो होता है, ब्लूटूथ का हम लोग प्रयोग करते हैं, ये क्या होता है, वायरलेस कनेक्शन होता है। तो इसका आप लोग देखिए डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। कुछ लोगों ने T C P I P कर दिया होगा जो गलत है, इसमें हम लोग तार के द्वारा भी इंटरनेट कनेक्ट करते हैं, लेकिन आपका ब्लूटूथ हो गया, वाईफाई हो गया, ये वायरलेस कनेक्शन के अंतर्गत आते हैं, यही पूछा गया था। आगे बढ़ते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन पर। भूमि के एक टुकड़े पर एक ही समय में दो या अधिक फसल साथ साथ बढ़ाना क्या कहलाता है? मिश्रित फसल, मिश्रित कृषि, अंतः फसल या फिर कृषि। तो भूमि के एक टुकड़े पर जब हम एक साथ दो या उससे अधिक फसलें एक साथ करते हैं तो इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, जल्दी से बताइएगा। ये आपका कहलाता है मिश्रित कृषि। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं एट्थ नंबर क्वेश्चन पर। माले निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी है? मलेशिया, मालदीव, मंगोलिया या फिर लाओस। इस प्रकार के क्वेश्चन आपके सुपर टेट के अंतर्गत भी पूछे जा सकते हैं, जरूर याद कर लीजिएगा। तो दोस्तों मालदीव की राजधानी क्या है? माले है। बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, राज्यसभा को भंग किया जाता है हर पाँच वर्ष के बाद, हर छः वर्ष के बाद, प्रधानमंत्री की सलाह पर या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों राज्यसभा को कब भंग किया जाता है आप सभी लोगों को मालूम होगा। लोकसभा का कार्यकाल अलग होता है, राज्यसभा का अलग होता है और राज्यसभा के अंतर्गत इसे हम लोग ऐसे भंग नहीं कर सकते हैं। तो इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन इसका जब कार्यकाल समाप्त हो जाता है छः वर्ष के बाद ये अपने आप समाप्त हो जाती है, भंग नहीं होती है, बल्कि सदस्यता समाप्त हो जाती है, जिसके बाद पुनः चुनाव किया जाता है। तो ये इसका कार्यकाल अगर पूछा जाएगा छः वर्ष का होता है, लेकिन इसे भंग नहीं किया जाता है इनमें से किसी भी के द्वारा। आगे बढ़ते हैं टेन नंबर क्वेश्चन पर, देखिए जल्दी से। भारतीय संसद में लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन होता है? लोक लेखा समिति का अध्यक्ष विपक्षी दल का नेता, लोकसभा का अध्यक्ष, लोकसभा का उपाध्यक्ष या फिर राज्यसभा का उपाध्यक्ष। तो दोस्तों टेन नंबर क्वेश्चन का आपका ए नंबर ऑप्शन, विपक्षी दल का जो नेता होता है वो लोक लेखा समिति का अध्यक्ष होता है। इसका आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन पर। हाल ही में किसने भारतीय वायुसेना के उप प्रमुख के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका क्वेश्चन हो जाएगा किसने प्रमुख के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है। तो जो आपके वायुसेना के प्रमुख बनाए गए अभी चेंज हुए हैं कुछ महीने पहले ही, जो कि एयर मार्शल राकेश सिंह भदौरिया बनाए गए हैं। ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। पहले ये उप मार उप प्रमुख थे। लेकिन अब इसके बाद जो इस समय उप प्रमुख बनाए गए हैं उनका नाम भी याद कर लीजिए, उनका नाम है हरजीत सिंह अरोड़ा, वो आपके उप प्रमुख बनाए गए हैं। दोनों क्वेश्चन महत्वपूर्ण हैं, पूछे जा सकते हैं, याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पर। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी की जो प्रतिबद्ध समिति होती है उसमें से किसे अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित किया गया? मसूद अजहर को, अफजल गानी को, हाफिज सईद को या फिर दाऊद इब्राहिम को। कई बार प्रतिरोध के, कई बार समर्थन के बाद, कई बार कहने के बाद अंततः इसे अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित किया गया। वो नाम है Hafiz Saeed. C number option सही हो जाएगा। Twelve number question Masood Azhar, sorry दोस्तों इसका आपका ए नंबर ऑप्शन है, मसूद अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित कर दिया गया संयुक्त राष्ट्र समिति के द्वारा, याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए, थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में भारत में सकल राष्ट्रीय उत्पाद जीडीपी का सबसे बड़ा भाग प्राप्त होता है? कृषि एवं संबंधित क्षेत्रों से, विनिर्माण, निर्माण, बिजली और गैस से, सेवा क्षेत्र से या फिर रक्षा एवं लोक प्रशासन से। तो दोस्तों जीडीपी का जो सबसे बड़ा भाग हम लोगों को प्राप्त होता है वो आपका थर्टी नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन, सेवा क्षेत्र से प्राप्त होता है। सेवा क्षेत्र यानी कि जो सर्विस होती है, सर्विसेज से प्राप्त होता है, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस बाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देशिका संविधान का भाग है? यूनियन ऑफ इंडिया बनाम डॉक्टर कोहली, बनारसी दास बनाम स्टेट ऑफ इंडिया, बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया या फिर मलक सिंह बनाम स्टेट ऑफ पंजाब। हालांकि इतना कठिन क्वेश्चन आपके इस पेपर में नहीं आएगा, लेकिन देख लीजिएगा सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, इसे उद्देशिका के भाग के अंतर्गत रखा गया है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, किस सदन के सदस्यों द्वारा बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पास होने पर मंत्रिपरिषद को त्याग देना पड़ेगा? तो किस सदन के अनुसार? लोकसभा, राज्यसभा, दोनों सदन के अलग-अलग या फिर दोनों सदनों के संयुक्त बैठक में। तो किसमें अविश्वास प्रस्ताव पास किया जाता है? फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन का ए ऑप्शन, लोकसभा में जब पास किया जाता है तो मंत्रिपरिषद के सदस्यों को सभी को त्याग पत्र देना पड़ता है। ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन पर। संसार का सबसे सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल कौन सा है? सहारा, गोबी, थार या फिर कालाहारी। तो इनमें से कौन सा मरुस्थल है जहाँ पर जनसंख्या जो वो सर्वाधिक है? तो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन, थार का मरुस्थल जो है यहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल इसको कहा जाता है। याद कर लीजिएगा, पहले आपको क्वेश्चन समझना है, क्वेश्चन क्या बताएगा तब आंसर करिएगा तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अब अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से किस सागर में लवणता सर्वाधिक होती है? इनमें से देखिए जल्दी से, किस सागर में लवणता सर्वाधिक होती है? कैस्पियन सागर, भूमध्य सागर, लाल सागर या फिर मृत सागर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है सुपर टेट के लिए भी और यूपी टेट के लिए भी। तो दोस्तों मृत सागर जो है इसकी लवणता जो है वो सर्वाधिक है, इसीलिए इसे मृत सागर के नाम से जाना जाता है।
बहुत अच्छा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, देखते रहिए, तैयार करते रहिए। 18 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक है? ऑस्ट्रेलिया, वेनेजुएला, रूस या फिर बोत्सवाना। तो इनमें से कौन सा देश है जो हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? सबसे ज़्यादा हीरा इनमें से किस देश में होता है? 18 नंबर क्वेश्चन और डी ऑप्शन बोत्सवाना बिल्कुल सही हो जाएगा। पहली बार आप लोग नाम सुन रहे होंगे तो कंफ्यूज मत होइएगा, ये भी हो सकता है। अगला क्वेश्चन, आयकर विभाग द्वारा जारी पैन कार्ड निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए प्रयोग नहीं किया जा सकता? पते का प्रमाण, पहचान का प्रमाण, पंजीकृत करदाता का प्रमाण या फिर जन्म तिथि का प्रमाण। तो पैन कार्ड इनमें से किस रूप में प्रयोग नहीं किया जाता? पैन कार्ड एक इन, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट द्वारा बनवाया जाने वाला एक कार्ड होता है जो कि मुख्य रूप से आपके इनकम टैक्स से संबंधित होता है और ये पते के रूप में, क्योंकि इसमें कहीं आपको पता नहीं मिलता है देखने को, एड्रेस नहीं दिया रहता है, तो यही पॉइंट आपका गलत हो जाता है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, मूंगफली निम्नलिखित में से कहाँ की प्रमुख फसल है? जॉर्जिया की, गैम्बिया की, घाना की या फिर ग्वाटेमाला की। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, नया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सी नंबर ऑप्शन घाना की प्रमुख फसल के रूप में जानी जाती है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें, दोपहर की एक बजे की क्लास में आज आपको चाइल्ड डेवलपमेंट के अंतर्गत जो आपके यूपी टेट की दृष्टि से सबसे प्रमुख सिद्धांत हैं, थॉर्नडाइक, स्किनर, कोहलर और पावलक, इनसे संबंधित सौ महत्वपूर्ण बिंदु में पूरा सिद्धांत खत्म कर दिया गया है। अगर आपने ना देखा तो एक बार जरूर देख लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण क्लास थी। अगला क्वेश्चन है, राजकुमार जो अपने पिता की मृत्यु के लिए उत्तरदायी था, अजात शत्रु, चंड प्रद्योत, प्रसेनजीत या फिर उदायन, इनमें से कौन सा था? इक्कीसवां क्वेश्चन है और इसका आपका ए नंबर ऑप्शन अजात शत्रु था, जो कि अपने पिता की मृत्यु के लिए उत्तरदायी था। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन एक भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है? इन्फोसिस, टीसीएस, विप्रो या फिर एचसीएल टेक। तो भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी पूछी गई है। 22 नंबर क्वेश्चन, इसका आपका B number option TCS company जो है, जो कि टाटा की कंपनी है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, ये सॉफ्टवेयर की सबसे बड़ी कंपनी है भारत की, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी कहाँ की नृत्य प्रणाली है? कुचिपुड़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यूपी टेट में कई बार आ चुका है। केरल, तमिलनाडु या फिर कर्नाटक या फिर आंध्र प्रदेश, तो इनमें से कहाँ का नृत्य है, प्रसिद्ध नृत्य है कुचिपुड़ी? 23 नंबर क्वेश्चन और इसका आपका डी नंबर ऑप्शन आंध्र प्रदेश का प्रमुख नृत्य है, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, नाटो का पूरा नाम क्या है? नाटो देशों का संगठन है, इसका पूरा नाम बताना है, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? चारों आप लोग देखें, मैं सिर्फ आपको सही वाला ऑप्शन बताए दे रहा हूँ। ये आपके किस तरफ के देशों का समूह है, जल्दी से बताइएगा। 24 नंबर क्वेश्चन महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इसका आपका B number option North Atlantic Treaty Organisation, ये नाटो का फुल फॉर्म होता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, यही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन। अगला 25 नंबर क्वेश्चन है, 27 जून है, 27 जून किस रूप में मनाया जाता है? विश्व एड्स दिवस, विश्व मधुमेह दिवस, विश्व पर्यावरण दिवस या फिर विश्व जनसंख्या दिवस। 25 नंबर क्वेश्चन और इसका आपका बी नंबर ऑप्शन विश्व मधुमेह दिवस के रूप में, वर्ल्ड डायबिटीज़ डे के रूप में मनाया जाता है आपका 27 जून, याद कर लीजिएगा। इसके अलावा ये जो आपके अन्य महत्वपूर्ण दिवस हैं वो आपको क्लास के एंड में ज़रूर बताए जाएंगे, इसलिए छोड़ना मत, सब कुछ देख लेना। अगला क्वेश्चन है, मीथेन जिसके वायुमंडल में उपस्थित है वह है चंद्रमा, सूर्य, पृथ्वी, बृहस्पति या फिर मंगल। तो मीथेन कहाँ के वायुमंडल में उपस्थित है? 26 नंबर क्वेश्चन और इसका आपका देखिए डी नंबर ऑप्शन, मंगल पर मीथेन गैस वहाँ के वायुमंडल में उपस्थित है। और मीथेन गैस मुख्य रूप से कहाँ पाई जाती है ये भी याद कर लीजिएगा। एक तो दलदल में, जहाँ की भूमि दलदली हो वहाँ पाई जाती है पहली चीज़। उसके अलावा जो जानवर जुगाली करते हैं उनके मुंह से भी मीथेन गैस निकलती है। इसके अलावा धान के खेत में भी मीथेन गैस का उत्सर्जन होता रहता है। तीनों महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, आपको कल जो परसों कल की क्लास दी थी उसमें सभी पॉइंट कवर कराए थे, जरूर देखे होंगे आपने। अगला क्वेश्चन है, मानव और कंप्यूटर के मध्य परस्पर संपर्क स्थापित करता है सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, सिस्टम सॉफ्टवेयर या फिर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो मानव और कंप्यूटर के मध्य जो परस्पर संबंध स्थापित करता है ये आपका सॉफ्टवेयर होता है। इसका आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, थारू, बुक्सा, खरवार या फिर माही गिरी गिर। तो इनमें से कौन सी जनजाति जो है वो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या रूप में के रूप में है? तो 28 नंबर क्वेश्चन का ए ऑप्शन, थारू जनजाति जो है ये सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है उत्तर प्रदेश में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कल की क्लास में आपको उत्तर प्रदेश से संबंधित लगभग 100 महत्वपूर्ण पॉइंट और क्वेश्चंस कराए जाएंगे, इसलिए उस क्लास को भी जरूर देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत पाक, पाक बगलिहार परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किस एक नदी पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सतलुज, झेलम, व्यास या फिर चेनाब। तो भारत पाकिस्तान बगलिहार परियोजना जो है ये आपके चेनाब नदी पर बनी हुई है, चेनाब नदी। इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब आज का अंतिम थर्टी नंबर क्वेश्चन है, इसके बाद बताइएगा कितने क्वेश्चन आपके सही हुए। समय की कमी की वजह से जल्दी से आपके पूरे क्वेश्चन कंप्लीट करा दिए हैं। कुछ क्वेश्चन आपके सिलेबस के अलग थे, अगर उनको हटा दें तो बाकी सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। उम्मीद करते हैं आपने अच्छे से क्वेश्चंस को समझा होगा। तो अगला क्वेश्चन है, देखिए महाभाष्य के लेखक पतंजलि सामसिक हैं, चंद्रगुप्त मौर्य के, अशोक के, पुष्यमित्र शुंग के या फिर चंद्रगुप्त प्रथम के। यानी कि पतंजलि जो कि महाभाष्य के लेखक हैं ये किसके समकालीन हैं, इनमें से किसके समकालीन है, कौन से राजा के? थर्टी नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन है, पुष्यमित्र शुंग के समकालीन हैं। ये आपके थर्टी क्वेश्चंस पूरे कंप्लीट हो गए। अब एक क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, जिसका दोस्तों आज का आपका क्वेश्चन है, तमिलनाडु की जो प्रसिद्ध नृत्य है उसका नाम आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर अधिक से अधिक संख्या में बताना। दोस्तों मुश्किल से एक दो सेकंड का समय लगेगा, ज़रूर बताइएगा और क्लास को लाइक भी कर दीजिएगा। अब चलिए बढ़ते हैं कुछ महत्वपूर्ण दिवस कौन-कौन से हैं उनके बारे में जानकारी लेते हैं। जल्दी से देखते रहिए और याद करते रहिए।
तो दोस्तों देखिए जल्दी से, विश्व तपेदिक दिवस मनाया जाता है 24 मार्च को, विश्व तपेदिक दिवस। इसके बाद विश्व पर्यावरण दिवस सबसे ज़्यादा बार पूछा गया, सबसे इजी है, 5 जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। अगला है आपका विश्व खाद्य दिवस, ये मनाया जाता है आपका 16 अक्टूबर को, विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को। तपेदिक दिवस आपका हो गया, टीबी दिवस भी इसको कहते हैं, तपेदिक दिवस को, जो कि आपका 24 मार्च को मनाया जाता है। विश्व पदक दिवस हो गया आपका 4 अक्टूबर को, विश्व पदक दिवस 4 अक्टूबर को। अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस सबसे महत्वपूर्ण है 16 दिसंबर सितंबर को, इस बार पूछा जा सकता है ओजोन दिवस या अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है, याद कर लीजिएगा, इस बार आने के पूरे चांसेस हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, ये देखिए जल्दी से क्या दिया गया है। अगला क्वेश्चन आपका विश्व कुष्ठ निवारण दिवस, ये मनाया जाता है जनवरी के अंतिम रविवार को, विश्व कुष्ठ निवारण दिवस। अगला विश्व मधुमेह दिवस 14 नवंबर को, ऊपर देखिए आपको 27 जून दिया गया था, तो दोनों को ही मनाया जाता है, ये गलत नहीं है, बिल्कुल सही है। 14 नवंबर को भी दिया हुआ मिल सकता है, 27 जून, लेकिन मिलेगा दोनों में से कोई एक ऑप्शन ही। अगला विश्व एड्स दिवस आपसे ऊपर पूछा गया था, ये मनाया जाता है आपका 1 दिसंबर को। अगला विश्व अल्जाइमर दिवस, ये मनाया जाता है 21 सितंबर को, विश्व अल्जाइमर दिवस। अगला विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है आपका 7 अप्रैल को। साथ ही साथ दोस्तों आपको बताते चलें 300 प्रश्नों की जो मैराथन क्लास आपकी होने वाली, जिसमें आपके यूपी टेट के अभी तक के सभी क्वेश्चंस को रखा गया है, वो आपको मिलेगी कल, जिसमें हम लोग बाल विकास के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और पर्यावरण दोनों के तीन तीन सौ क्वेश्चंस की सीरीज लेकर आ रहे हैं। उस क्लास को जरूर अधिक से अधिक संख्या में देखिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, अभी से आपको बताए दे रहे हैं। ये वाला महत्वपूर्ण है विश्व स्वास्थ्य दिवस, ये मनाया जाता है 7 अप्रैल को। अगला है विश्व थैलेसीमिया दिवस, ये मनाया जाता है 8 मई को। अगला विश्व पोलियो दिवस, ये भी महत्वपूर्ण है, 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। अगला विश्व गठिया दिवस, ये मनाया जाता है आपका 12 अक्टूबर को, और ये पोलियो दिवस है 24 अक्टूबर और गठिया दिवस है आपका 12 अक्टूबर को। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस ये मनाया जाता है 10 अक्टूबर को। पूरे महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट जितने स्वास्थ्य से संबंधित दिवस थे वे आज आपके खत्म कर दिए हैं, सिर्फ आपको इतने ही याद करने, अधिक से अधिक संख्या में याद करते रहिएगा, दोहराते रहिएगा। अब कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपके महाद्वीपों की जो उच्चतम शिखर चोटियां हैं वो देख लीजिएगा, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण आपकी एशिया के माउंट एवरेस्ट विश्व की सबसे ऊंची चोटी जो है, 8848 मीटर इसकी ऊंचाई है। क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है और ये आपके नेपाल तिब्बत में स्थित है, विश्व की पूछी गई है इसलिए आपको बता दिया है। बाकी ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है लेकिन आप लोग पढ़ सकते हैं। चारों आपको छः दी गई हैं, सभी आपके सामने दिए गए हैं, सभी महाद्वीपों की जो सबसे ऊंची चोटियां हैं और विश्व में सबसे ऊंची आपकी माउंट एवरेस्ट है, ये भी आपको बता दिया है। एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, जितना भी महत्वपूर्ण जानकारी थी आपको कवर कर दी। अब जल्दी से बताइएगा कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं।
जो क्वेश्चन पूछा उसका आंसर भी जरूर दे दीजिएगा। मिलते हैं कल सुबह की क्लास होगी जो कि आपकी हिंदी पर आधारित होगी और हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उसमें कवर कराए जाएंगे। पिछली क्लासेस के लिंक नीचे दिए गए, जरूर देखते रहिएगा। तीनों क्लासेस आपको बिल्कुल समय पर मिलेंगी, सुबह सात बजे, दोपहर में एक बजे और शाम को पाँच बजे। तीनों क्लासेस को अधिक से अधिक संख्या में देखकर शेयर करते रहिएगा। तो चलिए आज की क्लास में इतना ही। थैंक यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।